प्रदेश की सबसे सुरक्षित हाई स्यूक्यरिटी जेल में बंद हार्ड कॉर अपरादियों के पास एंड्रोइड मोबाईल और सिम मिलने का सिलसिला बदस्तूर जारी है जेल प्रशासर की ओर से ली गई तलाशी के दौरान गैंक्स्टर सुबाश बानूडा की अंडर्वियर में चाइनीज कंपनी वीवो के मोबाईल के चार हिस्से और जियो की सिम बरामद हुई है बताया जा रहा है कि बानूडा ने चेकिंग से पहले ही मोबाईल को तोड़ दिया और उसे छुपाने का प्रयास किया लेकिन जेल प्रशासर ने उसे जप्त कर लिया जिसकी रिपोर्ट जेल प्रशासर की ओर से सिविल लाइन थाना पुलिस को दी गई है पुलिस मामले की जाज में जुटी है गौर तलब है कि इससे पहले भी दरजनों बार प्रदेश की सबसे सुरक्षी जेल में एंडरोइड मोबाईल वस्सम मिलने का सिलसिला जारी था जिसके बाद नवन्योक्त डीजी जेल ने जेल से कैदियों का संपर्ख तोड़ने की बात कही थी उसके बाद प्रशासर ने अपने सतरक्ता दिखाई है फिलहाल इस मामले में सिविल लाइन थाना पुलिस ने मुकदमा दर्जकर जाज शुरू कर दी है वही मोबाइल सिम के माध्यम से कॉल डेटल निकालने का प्रयास किया जा रहा है कार्याले अधिक सक उच्छ सुरुक से कारागर गूगरा अजमेर से एक पहरेरी दवारा रिपोर्ट पैस की गई कि कल दिना 11.2020 को उच्छ सुरुक से कारागरे के वार्ड नमबर एक में बेरिक नमबर एक के अंदर हाड कोर बंदी विचारा दिन सुबास बानूडा सुनोब बलवीर बानूडा जाती जाट निवासी बानूडा तैसिल दांता रामगड दिला सिकर जो विचारा दिन लिए जिसके अंदर भीवो कमपणी का मोबाइल फॉन मिला उसके साथ ही साथ एक सिम भी जी औकंपणी की मिली मोबाइल फॉन इस इस्थती मिला जिन्होंने तेरी रिरपोर्ट में लिखा है कि मोबाइल फॉन के चार टुकड़े थे वह जिसकी हाँ मोबाइल काफी मिलब डेस्टो जीसा कर दिया था अंडर्वेर के अंदर मोबाइल मिला तूटावा मिला चार हिंसु के अंदर मिला यह है उसी उसके अंदर ए तो ऐसे तो साब दिवारा परकान पंजीवद किया गया है और अग्रीम अनुसंदान हमारे थाने के साइक उपने रिक्षिक सिंग्जी दवारा किया दा रहा है जैसा भी होगा अनुसंदान में सामने जाएगा